वोट में आपका स्वागय तो रुख कर ले तो 36 गड़ की खास खबरों का तो दुर्ग से खबर बता दे दुर्ग की पाटन सीव पर त्रिकोणिये मुकाबला होगा जोगी कोंगरस के प्रमो का मित जोगी ने नामंकन फाwnया से भर दिया तो नामंकन भरने के बाद हमें जोगी का बयान भी सामने आया जोगी सिर्फ छेरा पाटन बासी ही लड़ रहे चुना ओए उनका कहना ह में पाटन सी एम भूपेश बगेल है ये बड़ा बयान सामने आया है, हमिद जोगी का, यूखी पाटल से जे सी सी जे के प्रत्याशी हैं और उन्होंने नामंकन दाखिल कर दिया है. पेश बगहेल के खिलाफ नहीं, ब्रष्टा चार के खिलाफ लड़ने का निन्ने लिया है. मेरी लड़ाई ना तो कॉंग्रेश के खिलाफ है, ना तो भाजपा के खिलाफ है, मेरी लड़ाई तो केवल और केवल गरीबी के खिलाफ है जो कम हाक रहते हैं। तरफ देख भी नहीं रहते बोले थे पार्टी खतम हो गई है पिछले 55 दिनों में जो महौल बना है पूरे 36 गड़ में पाटन से लेकर पठनम तक जो महौल बना है सबको समझ में आ रहा है कि पार्टी तो अभी शुरू हुई है जो लोग ये सोचते थे कि जोगी जी मर गए वो आज देख रहे हैं कि सवा 3 करोड 36 गड़ के लोगों में आज भी अजीत जोगी जी जिन्दा है बनता नजर आएगा देखे बिल्कुल पाटन सीट वैसे भी काफी हो गया है कि एक तरह हम बात करें तो सांसाथ विजया बगेल बीजेपी से और कॉंग्रेस से मुख्यमंत्री हुपेश बगेल और आप जोगी कॉंग्रेस के जो अध्यक्ष है अमीज जोगी उन्होंने भ बीजेपी पर विश्वास ने किया सीधा जन्ता कॉंग्रेस जोगी का दामन थामा तो ऐसे में जोगी कॉंग्रेस यह बताने का प्रयास करी है कि जोगी जी के निधन के बाद जेसी सी जे बिखरा नहीं है बलकि और मजबूत हो रहा है और जिस तरह से अमीज जोगी ने च अब जाने तरह जोगी कॉंग्रेस और भूपेद भगिल भूपेद भगिल हला की पहले भी कहते हैं कि जीज issuesी जी तकर यहां पर देखने को मिलेगी और देखना यह कि अब कौन सी पार्टी किस पर भारी पड़ती क्योंकि अब ये तीनों ही पार्टी मैदान में और काटने की टकर यहां पर देखने को मिलने वाली बहुत शुक्रिया जानकारी के लिए बातचीत के लिए कुलेश्वर